इस लेक्चर में हम लोग Reformation, जो कि रेनेसां पीरियड का ही पार्ट है, उसके बारे में हम लोग देखने जा रहे हैं। तो Reformation बेसिकली क्या है? तो जो रेनेसां पीरियड के अंदर एक साइंटिफिक इंक्वायरी, जो क्वेश्चनिंग एबिलिटी, जो focus on secular outlook, this worldly outlook का ग्रोथ हुआ, उसने जो मिडल एजेज में developed theocratic outlook and other worldly outlook था उसको क्वेश्चन करना शुरू किया। मिडल एजेज में हम देख हमने देखा था कि क्रिश्चियनिटी काफ़ी पावरफुल हो गई थी और रोमन क्लर्गी जो है, रोमन कैथोलिक के जो क्लर्गी हैं वो काफ़ी पावरफुल हो गए थे। तो विथ पावर जो है धीरे धीरे रोमन कैथोलिक सिस्टम में काफ़ी डिग्रेडेशन आ गया। फॉर एग्जाम्पल, लोग जो है काफ़ी ज़्यादा क्या करने लगे, मटीरियलिस्टिक हो गए थे पोप लोग, और वो लोग खुद ही क्या कर रहे थे कि काफ़ी लेविश लाइफ गुजार रहे थे। लोअर क्लर्गी जो था वो पढ़ा लिखा नहीं था, वो खुद ही कई टाइप के करप्शन और आ, मतलब क्या कहते हैं वर्ल्डली प्लेजर में इंगेज था। साथ में जो जिस चीज़ को खास करके मार्टिन लूथर ने बाद में पिकअप किया था वो था सेल ऑफ इंडल्जेंस। तो धीरे धीरे पोप लोगों ने क्या शुरू किया कि अगर आपने पाप किया है तो अगर आप हमारे indulgences, it was just like a pardon, मतलब क्या कहते हैं पार्डन पेपर, तो अगर आप कुछ डोनेट कर दो और हमसे पार्डन पेपर ले लो तो तुम्हारे सारे पाप माफ़। यानी कि एक तरह से वो लोग लोगों को जो भी लोगों का जो सिन है वो एक तरह से लोग अपना परचेज करके उसको रिडीम कर सकते थे। तो मार्टिन लूथर ने इसको ऐसे देखा कि they were like pardon merchants, कि आप अपने सिन को खरीद के माफ़ करवा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हो रही थी उस वक्त उस वक्त जो कि काफ़ी क्या था कि एक तरह से डिग्रेडेड सिस्टम या करप्ट सिस्टम को हाईलाइट करता है। वोल्टायर के एसेज में भी हमने देखा था कि किस तरह से he was very critical of that time of Christianity और उसके डिग्रेडेशन का। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक साथ कंबाइन अगर आप करें तो कहीं ना कहीं एक नीड महसूस की जा रही थी कि रोमन कैथोलिक सिस्टम को जो है एक रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, इसको एक इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो इसी को, ये जो रोमन कैथोलिक सिस्टम में जो इम्प्रूवमेंट करने की बात है, इसी को Reformation कहते हैं। और इस मूवमेंट के जो लीडर थे या जिसने स्टार्ट किया था उनका नाम मार्टिन लूथर था। तो मार्टिन लूथर जो था वो भी इनिशियली उसने मेहनत करके और उसने भी पोप वाला सिस्टम या क्लर्गी ज्वाइन करने का सोचा, और वो इनिशियल फेज में उसने भी थियोक्रेसी पढ़ा और फिर वो ज्वाइन कर लिया। लेकिन जब उसने ज्वाइन किया तो उसे लगा कि काफ़ी कुछ गलत हो रहा है यहाँ पर, आ, अंदर का सिस्टम जो है काफ़ी डिग्रेडेड है। तो फिर उसने क्या किया, धीरे धीरे प्रोटेस्ट करना शुरू किया। उसने जो है अगर आप देखेंगे तो उसने पचानवे जो है थीसिस या आप उसको बोलें फॉर्मल स्टेटमेंट्स दिया था, जिसमें कि उसने क्रिटिसाइज़ किया था, उसमें उसने क्रिटिसाइज़ किया था क्रिश्चियनिटी को उस वक्त के, ठीक है। और इसके रिजल्ट में शुरुआत में तो उसने इंटरनल रिफॉर्म करना चाहा, बट जब ये इंटरनल रिफॉर्म मटेरियलाइज नहीं हुआ तो फिर उसने एक सेपरेट जो है it led to formation of non Catholic churches. It led to मतलब मार्टिन लूथर ने बाद में क्या किया, जब शुरुआत में इंटरनल रिफॉर्म पॉसिबल नहीं हो सका, उसको खुद पोप लोग क्रिटिसाइज करने लगे और इंटरनल रिफॉर्म पॉसिबल नहीं हो रहा था, तो उसने एक सेपरेट शुरुआती फेज में आप कह सकते हो सेक्ट, बाद में एक उसके अंदर सीज्म आ गया रोमन कैथोलिक या क्रिश्चियनिटी के अंदर, और उसने एक प्रोटेस्टेंट मूवमेंट बोलते हैं, उसने प्रोटेस्टेंट मूवमेंट स्टार्ट किया। प्रोटेस्टेंट मूवमेंट प्रोटेस्ट वर्ड है, राइट। तो इसका मतलब है कि वो लोग जो कि क्रिश्चियन तो हैं, लेकिन जिस वे में रोमन कैथोलिक टीच करता है या पोप का जो जो सेंट्रल अथॉरिटी है रोमन कैथोलिक में, उसमें पोप सेंट्रल अथॉरिटी है, उसको जो लोग चैलेंज करते हैं उसको हम लोग प्रोटेस्टेंट बोलते हैं। यानी कि कैथोलिक होते हुए भी जिन लोगों ने रोमन कैथोलिक से सेपरेट सेक्ट बनाने की कोशिश की, उन सबको हम लोग प्रोटेस्टेंट बोलते हैं। तो मार्टिन लूथर ने बाद में लेटर फेज में प्रोटेस्टेंट मूवमेंट स्टार्ट किया, और हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्रोटेस्टेंट मूवमेंट हैं। तो Reformation आने का अगर हम कारण खोजें तो कहीं ना कहीं सबसे इंपॉर्टेंट कारण क्या हो जाएगा, डिक्लाइन इन the practices और degradation in the practices of Roman Catholicism, ठीक है। ये एक तो पहला कारण हो जाएगा। और दूसरा कारण हो जाएगा कि ये रेनेसां पीरियड में जो साइंटिफिक टेम्परामेंट बढ़ा, सेकुलर आउटलुक बढ़ा, साथ में जो एक एबिलिटी बढ़ी हर एक चीज़ को रीजन करने की, ग्रेको रोमन जो स्पिरिट आया, उससे कहीं ना कहीं लोग जो है क्वेश्चन करने लगे कि ऐसा क्यों। फॉर एग्जाम्पल मार्टिन लूथर का ये मानना था कि जो बाइबल में लिखा गया है वही सही है, लेकिन पोप या जो दूसरे क्लर्गी जो बोल रहे हैं वो बीच में मिडल मैन की ज़रूरत नहीं है, वो उस मी, उस मीनिंग को कई बार टेढ़ा करके अपने फ़ायदे के लिए उसको ट्विस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो वो बाइबल को ट्रुथ मानकर वो क्लर्गी जो बोल रहे हैं या जो क्लर्गी जो उसके अंदर डेविएशंस ला रहे हैं उसको क्रिटिसाइज कर रहा था, ठीक है। तो इस तरह से एक स्पिरिट आया, एक इंक्वायरी की स्पिरिट आई, एक चैलेंज करने की, स्टैब्लिश्ड अथॉरिटी को चैलेंज करने की करने का विजन आया लोगों में। और यही जो है, यही स्पिरिट जो चैलेंज करने की इस्टेब्लिश अथॉरिटी को थी, इसी ने already establish Roman Catholic system को चैलेंज करना शुरू किया। और हमको याद रखना है कि मिडिवल सिस्टम में ये सिस्टम इतना स्ट्रांग था कि even they had the political influence also, ठीक है। तो अब अगर हम मतलब रीजंस अगर देखें कि क्यों हुआ, तो सबसे पहला रीजन हमारा क्या हो जाएगा, डिग्रेडेशन। दूसरा हो जाएगा कि spirit of inquiry and ability to challenge authority. तीसरा हो जाएगा कि जो मिडिल एजेस था उसमें क्या था, चर्च का इंटरफेरेंस काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल सिस्टम में घुस गया था, अंदर पेनिट्रेट कर गया था, और इसको सारे पॉलिटिकल लीडर्स कहीं ना कहीं रिजेंट कर रहे थे और वो लोग ऐसा मान के चल रहे थे कि एक डिस्टेंट अथॉरिटी सारी चीज़ को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। तो जो जैसे फॉर एग्जांपल सारे पॉलिटिकल लीडर्स चाह रहे थे किसी तरह से हम लोग पोप से आज़ाद हो जाएं, तो जब ये मार्टिन लूथर ने जब ये Reformation का मूवमेंट चालू किया तो सारे लोगों ने उसको सपोर्ट किया। For example Germany, Martin Luther Germany में था जहाँ से ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ, तो जर्मनी में था और जर्मनी के पॉलिटिकल लीडर्स ने मार्टिन लूथर को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया, जर्मनी एंड। इसके बाद एक और चीज़ था जिसने कि इसको फैलाने में मदद किया और वो था प्रिंटिंग प्रेस। प्रिंटिंग प्रेस की वजह से क्या हुआ, मार्टिन लूथर के जो भी आइडियाज़ थे या जो भी फॉर एग्जांपल वोल्टायर के जो बुक थे वो सारे काफ़ी जगह स्प्रेड हुए और ये जो एबिलिटी है टू चैलेंज पोप, वो जो आइडियाज़ है वो काफ़ी जगह पूरे यूरोप में डिसेमिनेट हुआ है, ठीक है। इसके अलावे प्रिंटिंग प्रेस ने एक और काम किया और वो काम था कि बाइबल अब बल्क में प्रोड्यूस होने लग गया, ठीक है। अब बाइबल अब हर एक के हाथ में जाने लग गया, बुक्स वगैरह सबके हाथ में जाने लग गया। तो फॉर एग्जांपल प्रोटेस्टेंट मूवमेंट का हमेशा फोकस रहता था कि एजुकेशन इंप्रूव करो और बाइबल पढ़ने के लिए या गॉड के क्लोज जाने के लिए आपको किसी पोप या चर्च जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर में भी रह के पढ़ सकते हो, राइट। तो ये तभी पॉसिबल था जब सबके हाथ में बाइबल हो। तो इन सारे चीज़ों में भी प्रिंटिंग प्रेस ने मदद किया है, because they made Bibles available in everybody's hand. और प्रिंटिंग प्रेस आने के बाद जो एक लिटरेरी कल्चर है, जो पढ़ने का कल्चर है, वो भी डेवलप हुआ। तो प्रिंटिंग प्रेस ने इस सेंस में भी मदद किया। इसके अलावे हम तो मार्टिन लूथर को देख ही चुके हैं। He was the one who started this whole movement, और जो उसका नाइन्टी फाइव थीसिस या फॉर्मल स्टेटमेंट्स था, that was in in a way kind of very critical of the pope of that time and the religious practices of that time. और मार्टिन लूथर का जो तीन स्टेटमेंट है, तीन मेन आइडियाज़ हैं जिस पे वो क्रिटिसाइज करता था। पहला ये था कि people can win salvation only by the faith in God's gift of forgiveness, ठीक है। तो ये जो है गॉड, मतलब हम केवल अगर अच्छा काम करेंगे तभी हमें गॉड माफ़ कर सकता है। तो ये जो इंडल्जेंस का सेल है, ये जो पोप लोग अपनी अथॉरिटी से किसी के पाप को मुक्त कर दे रहे हैं या उसको फॉरगिवनेस दे रहे हैं, वो एक तरह से ढकोसला है या वह एक तरह से क्या है, लूट है। इसीलिए वो उनको क्या कहता था, पार्डन मर्चेंट्स कहता था। दूसरा कि all church teaching should be clearly based on the words of the Bible, both the pope and the church traditions were false authorities. यानी कि जो सच्चा ट्रुथ है वो बाइबल के अंदर लिखा गया है, और पोप या कोई क्लर्गी अगर अपने से उसको इंटरप्रेट करके कुछ उल्टा पुल्टा बता रहा है तो वो सही ट्रुथ नहीं है। तो अगर आपको सही ट्रुथ जानना है तो आप बाइबल को पढ़कर जान सकते हैं। तीसरा कि all people with faith were equal, सारे लोग बराबर हैं और सारे लोग भगवान को इक्वली एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। Therefore people did not need priest to interpret the Bible for them. अगर आप खुद से बाइबल पढ़ सकते हो तो that will act as beautifully as you are going to a church, ठीक है। तो उसने जो मिडिल मैन वाला जो कॉन्सेप्ट था वो कहीं ना कहीं निकाल के उसने बाहर फेंकने की कोशिश की। तो इन सारे चीज़ों से क्या हो गया, चर्च क्या हो जाएगा, गुस्सा हो जाएगा। बट उसको क्या था कि इनिशियल प्रोटेक्शन किसने दे रखा था, जर्मन किंग्स ने दे रखा था, और उसके कारण उसका आइडिया जो है ग्रो किया, ठीक है। तो Martin Luther was highly critical of sale of indulgence, और वो क्या कहता था, पार्डन मर्चेंट्स।
इसके बाद अगर किसी और चीज़ ने इस Reformation प्रोसेस को लीड करने में मदद किया है तो वो है मर्चेंट्स थेमसेल्व्स। तो मर्चेंट्स जो थे वो काफ़ी इसके काम से खुश थे, क्योंकि मर्चेंट्स दुखी थे शुरुआत में, क्योंकि आपको याद होगा कि मिडल एजेज में क्या था, स्टेट्स का सिस्टम था। खास करके मर्चेंट्स ने न्यू टाइम में क्या था, काफ़ी पैसा कमाया था और एंटरप्रेन्योरशिप ट्रेड वगैरह बढ़ा था, उसके कारण काफ़ी वो लोग रिच हो गए थे। लेकिन क्लर्गी टैक्स लेता था, स्टेट सिस्टम अभी जो है डिक्लाइन किया नहीं है, अभी स्टेट सिस्टम है ही। तो उसके अंतर्गत क्या था, merchants were under the part of commoners, उनको नोबिलिटी भी टैक्स करता था और क्लर्गी भी टैक्स करता था, और कहीं ना कहीं उनका सोशल स्टेटस भी अपग्रेड नहीं हो रहा था। तो उनको लगता था हम इतने रिच हैं, हमने अपने मेहनत से इतना कुछ अचीव किया है और स्टेटस हमारा अभी भी नीचे है। तो Reformation के आइडिया को काफ़ी ज़्यादा मर्चेंट लोगों ने पिकअप किया, तो वो लोगों ने काफ़ी मदद किया इस आइडियाज़ को बाकी के पार्ट में स्प्रेड करने में, क्योंकि ये आइडिया कहीं ना कहीं पोप के या क्रिश्चियनिटी के पावर को कम कर रहा था और एक इंडिपेंडेंस दे रहा था, लोगों को इंडिविजुअलिटी दे रहा था, जहाँ की लोग डायरेक्ट गॉड से कनेक्शन बिठा सकते थे। ठीक है, तो as as a part of commoner group they were exploited by the clergy also, hence they resented pope. तो ये भी हो गया। इसके अलावा लोकेशन ऑफ जर्मनी, तो जर्मनी क्या है, यूरोप के सेंटर में लोकेटेड है और सेंटर से एक आइडिया को रेडिएट करने में चारों तरफ आसानी होती है। तो इसका सेंट्रल लोकेशन ने भी हेल्प किया कि हर पार्ट ऑफ the Europe में इजीली ये आइडिया फैल सके। साथ में जर्मनी में उस समय जो मर्चेंट ग्रुप था वो भी काफ़ी ट्रेड में एक्टिव था। तो ये दोनों आइडियाज़ मिलकर जो है इसके स्प्रेड को फास्ट करने में काफ़ी इन लोगों ने मदद किया। तो ये था कि ये आ, क्यों आया। अब हम देखना चाहेंगे कि ये प्रोटेस्टेंट मूवमेंट क्या है। ठीक है, तो बेसिक आइडियाज़ तो आपको क्लियर है कि मार्टिन लूथर ने क्यों क्रिटिसाइज किया। तो नेक्स्ट फेज में अब हम देखते हैं कि ये प्रोटेस्टेंट मूवमेंट को डिटेल में देखते हैं।
अगर आप प्रोटेस्टेंट मूवमेंट को देखें तो जैसा कि मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया, ये वर्ड आता है प्रोटेस्ट से। प्रोटेस्ट से मतलब they were part, even though they were part of Christianity, they were against the Roman Catholic system. ठीक है, दे वर अगेंस्ट, ठीक है, तो they were against Roman Catholic system, hence they are called Protestant. तो प्रोटेस्टेंट मूवमेंट ऐसा नहीं है कि ये कोई एक ब्रांच है, तो इसके अंतर्गत जिन भी लोगों ने रोमन कैथोलिक सिस्टम को प्रोटेस्ट करना शुरू किया उन सारों को हम लोग प्रोटेस्टेंट मूवमेंट का पार्ट मानते हैं। और मेजरली जो है तीन ब्रांच है। एक है लूथर, मार्टिन लूथर के लीडरशिप में लूथर लूथरियनिज्म बोलते हैं। दूसरा है कैल्विनिज्म, जो कि कैल्विन के लीडरशिप में था, और तीसरा है एंग्लिकनिज्म, जो कि ब्रिटिश मोनार्की के लीडरशिप में था। हो क्या रहा था कि पोप जो थे वो सारे पॉलिटिकल सिस्टम को भी कंट्रोल कर रहे थे, और उस वक्त जो था किंग हेनरी एट जो था वो क्या करना चाह रहा था, वो दोबारा शादी करना चाह रहा था, और दोबारा शादी करने के लिए पोप उसको अलाउ नहीं कर रहा था, बोल रहा था कि अगर तुम दोबारा शादी करोगे तो तुम्हें गद्दी त्याग करनी पड़ेगी। तो under the leaders of leadership of King Henry eight, King Henry eight in England, क्या हुआ कि इंग्लैंड ने डिसाइड किया कि हमारे चर्च का जो हेड होगा वो वहाँ का किंग होगा, यानी कि ब्रिटिश किंग होगा, और पोप को उन्होंने पोप का लिंक जो है वो काट दिया। तो ये भी एक तरह से क्या हुआ, रोमन कैथोलिक सिस्टम के अगेंस्ट में हुआ, क्योंकि रोमन कैथोलिक सिस्टम में सबका हेड कौन होता है, पोप होता है। तो एंग्लिकनिज्म क्या था, basically it was severing of power of pope और direct interference of pope, and all the ultimate power now started to reside with the king itself. तो हालांकि हेनरी एट ने अपने पर्सनल गेन के लिए मैरिज के लिए किया था, but actually it led to another Protestant movement. और ये काफ़ी एक इशू रहा है ब्रिटिश मोनार्की में, अगर आप देखेंगे तो ये काफ़ी इशू रहा है जिसके बेस पर राजा लोग हटाए गए हैं, राजा लोग बनाए गए हैं, ठीक है। तो हमें लेकिन ध्यान में रखना है कि आज के दिन में भी जो एंग्लिकन चर्च है उसका हेड जो है वहाँ का राजा या रानी होती है, ठीक है।
ये भी एक एग्जाम्पल है कि how political leadership gave patronage to the Protestant movement. ठीक है, तो जर्मनी हो गया, हेनरी एट हो गया, ये सारे लोग एग्जाम्पल हैं। तो ये तीन जो है मेजर प्रोटेस्टेंट मूवमेंट हैं जिन्होंने कि रोमन कैथोलिक सिस्टम को एक तरह से चैलेंज किया। इसके बाद हम लोग अगर इफेक्ट्स ऑफ Reformation देखें तो सबसे पहला Reformation क्या हुआ, तो अब क्या हुआ कि जब ये क्रिटिसिज्म और ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गए प्रोटेस्टेंट, तो कहीं ना कहीं रोमन कैथोलिक सिस्टम ने भी अपने अंदर रिफॉर्म किया है। ठीक है, तो दोनों, चाहे रोमन कैथोलिक्स भी अब धीरे धीरे अपने आप को क्या ले जाएंगे, इस इस आइडियाज़ के क्लोज, प्रोटेस्टेंट आइडियाज़ के क्लोज ले जाएंगे। और सबने क्या किया, पहला तो क्या हुआ कि जो भी करप्शन वगैरह था उसको रिफॉर्म करने की बात की गई, उसको प्यूरिफाई किया गया, एजुकेशन पे दोनों लोगों ने ध्यान शुरू किया। तो इस तरह से कई सारे स्कूल्स एंड कॉलेजेस इस पीरियड में खुले हैं और दोनों धर्म का इफेक्ट ये रहा कि इन लोगों ने एजुकेशन को इम्प्रूव करने की बात की। दूसरा, अगर पॉलिटिकल इफेक्ट में देखेंगे तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल अथॉरिटी वो पावरफुल हुई है इस पीरियड में, कहीं ना कहीं किंग का रोल इम्प्रूव है। फॉर एग्जांपल एंग्लिकन चर्च का हेड जो है वहाँ का राजा बन गया इंग्लैंड का, तो कहीं ना कहीं पोप की अथॉरिटी कम हुई है। ठीक है, और कहीं ना कहीं जो है रोमन कैथोलिक या रिलीजियस जो स्ट्रांग होल्ड था पॉलिटी के ऊपर वो वीकन हुआ है इस पीरियड में। इसके अलावा Roman Catholic reform, internal reform की मैं बात कर रहा हूँ, वो तो हुआ ही है। और ये जो पॉलिटिकल लीडरशिप स्ट्रांग हुआ, इससे क्या हुआ, नेशन स्टेट के बिल्डअप में बिल्डअप में मदद हुआ, क्योंकि फ्यूडलिज्म तो डिक्लाइन कर ही गया था और साथ में पोप का पावर कम हो जाने के बाद सेंट्रल अथॉरिटी किंग बन गया और उसका जो है कंट्रोल वो बढ़ना शुरू हो गया। तो हम लोग जानते हैं कि नेशन स्टेट का भी जो कॉन्सेप्ट है उसमें भी मदद मिलेगी। ठीक है, और क्या है, ये सारे आइडियाज़ होने से फिर से एक ऑलरेडी इतना पावरफुल और स्टेब्लिश अथॉरिटी को जब चैलेंज करने का जब एटीट्यूड आता है, that will lead to enlightenment या intellectual, that later phase of Renaissance का नेक्स्ट फेज जो इनलाइटनमेंट है, जिसमें कि लोगों ने पॉलिटिकल अथॉरिटीज़ को भी चैलेंज किया, डेमोक्रेसी की डिमांड की बात हो रही थी कि प्रोटेस्टेंट मूवमेंट में कि सब लोग बराबर हैं, तो कहीं ना कहीं वो नोबिलिटी के अगेंस्ट भी अटैक करना शुरू कर दिए कि why you guys are special, divine right of a king to rule, उनको भी चैलेंज करना उन्होंने शुरू किया। तो ये जो एक टेंडेंसी है कि रिजेक्ट ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड लीडर, उसने जो है आने वाले पीरियड में इनलाइटनमेंट को इम्प्रूव किया, इनलाइटनमेंट के आने में इसने मदद किया। अब हम देखेंगे कि चर्च के अंदर क्या क्या रिफॉर्म हुए। तो चर्च के अंदर काउंटर रिफॉर्म्स हुए, इनको क्या बोलते हैं? Counter reforms. Protestant movement के कारण जो क्रिटिसिज्म हुआ उसका काउंटर रिफॉर्म शुरू हो गया चर्च सिस्टम के अंतर्गत। सबसे पहला उसके अंतर्गत इन लोगों ने काम क्या किया, settle the doctrine dispute between Catholics and Protestant. अब लोग प्रोटेस्टेंट की ओर बढ़ रहे हैं, तो क्या हो गया कि लोगों को वापस अपने फोल्ड में लाने के लिए इन लोगों ने जो डॉक्ट्राइन का डिस्प्यूट है, यानी जो सेंट्रल आइडियाज़ का डिस्प्यूट है, उसको रिजॉल्व करने के लिए इन लोगों ने काम करना शुरू किया। दूसरा, clean up moral and administrative abuses within Catholic church. तो रोमन कैथोलिक सिस्टम का इंटरनल प्यूरिफिकेशन शुरू हो गया कि जहाँ भी गड़बड़ी थी, जो लोग भी गड़बड़ थे उनको हटाया जा रहा है, निकाला जा रहा है, ठीक है। एंड तीसरा, organise a new crusade against Muslims. तो सबसे बढ़िया क्या है तरीका ध्यान भटकाने का कि किसी और को दुश्मन बनाओ ताकि सारे लोग तुम्हारे अंदर ग्रुप हो जाएं। जैसे जो लोग सोशोलॉजी पढ़ते होंगे बोलते हैं ना कि कि वॉर के टाइम पे नेशनल इंटीग्रेशन बढ़ता है, तो बिल्कुल उसी तरह से उन्होंने फिर से आह्वान किया कि चलो एक से फिर से एक नया क्रूसेड करते हैं मुस्लिम के अगेंस्ट, ताकि सब लोग वापस से रोमन कैथोलिक फोल्ड के अंतर्गत आ जाएं। तो ये तीन मेजर आइडिया जो है काउंटर रिफॉर्म का था। इसके अलावे उन लोगों ने एक ऑर्डर ऑफ मिशनरीज, एक ग्रुप बनाया मिशनरीज का, जिसको जेसुइट्स बोलते हैं, और उनका पर्पस ही था क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड करने का, ताकि क्रिश्चियनिटी अलग अलग पार्ट्स में फैल सके। और ये वही लोग थे जिन्होंने यूरोप को छोड़कर बाकी के पार्ट्स में, चाहे अमेरिका हो, अफ्रीका हो, चाइना हो, इंडिया हो, सारे के पार्ट्स में ये लोग गए और इन्होंने रोमन कैथोलिक सिस्टम को आ, उसके स्प्रेड को बढ़ाने की कोशिश की। तो अगर हम मेन आइडियाज़ देखें काउंटर रिफॉर्म का, सेटल डॉक्ट्राइन डिस्प्यूट्स, प्यूरिफाई system, और तीसरा हो गया कि न्यू क्रूसेड कॉल किया इन्होंने। और चौथा हो गया जेसुइट्स, ये एक मिशनरीज का ग्रुप था, एक बैंड ऑफ मिशनरीज, एक बैंड ऑफ डिवोटेड पर्सन्स, जिसको जिसका की काम क्या था, स्प्रेड ऑफ कैथोलिक बिलीफ, ये फैलाना था, ठीक है। तो इसके साथ हमारा Reformation खत्म हो गया। और इसमें हमें जो है मेनली अगर पूछा भी जाएगा तो वो मार्टिन लूथर का रोल पूछा जाएगा और कारण क्या क्या थे जिसके कारण कि Reformation हुआ, तो you should be prepared about it.